आप से कभी दुखे लन करते हैं और पहली कोई की प्राश्य आप यहां से बेठा मसा लेना है आपको मेरे विध्यार की जैसे हो मैं देदी आइडिया विश्विध्याले मैं प्रोफेसर हूँ दुलनात्मक भाशा दिभाब का अध्यक्षू आप जैसे कई विध्यार की मैंन तो इतने विध्वान है शर्मासर जानकार है कि यह हसने का वर्दान जो है न बेठा है यह पूरी स्रिष्टी में ईश्वर ने यदि किसी को दिया है तो वो केवल मनुष्य को दिया है यह इतने बड़े-बड़े लोग बठे हैं इनसे मैं पूछू कि सर आपने क्या कभी क कि गड़े को हस्ते हुए देखा है तो इए कहेंगे कि नहीं देखाँ अच्छा यहां पर देखिए छात्राएं भी बठी है उनसे मैं पूछू में बठी हैं कि क्या आपने कि सी भयाईस को मुस्कूराट यह देखा है दो लोग रहे कि कि नहीं देखा इसका एक अर्थ है अब देखिए कभी सम्मिलन शुरू हो रहा है आज से कभी सम्मिलन है इसका एक अर्थ है और अर्थ ये है कि यदि आदमी हसना बंद कर दे तो समझ लेना चाहिए कि वो गधा होने जा रहा है और महिलाए मुस्कुराना बंद कर दे तो समझ लेना चाहिए कि वो पहसत होती त जिसमें घरवाली नहों अच्छा ये जिनकी नहीं है वो चिल्डा रहे हैं जिनकी है विचारे वो तो चुचा पेठे हैं तो वो घरवाली नहों वो ससुराल ससुराल नहीं जिसके साली नहों वो बुल्शक बुल्शक नहीं जिसका हाली नहों और वो बहपिल बहपिल नहीं जिसके साली नहों अब इसके समयलिक की शुरुवात रखते हैं हमारे वीज अधरणी देहाती जी वाला थाट से उपस्तिक हुए हैं आज के शिकरात्री के अउसर पर शिकरी के परंप्री सुपुत्र का नाम गणेशी है अगरी डिरेक्टर साफ मैंने देवी अधिया की शुपित्याले इंदोर में जहां पढ़ाता हूं ऊएं केरिया और वेस्केंगी श के वित्यार्थी भी पर्टेम तो उन्हें किया जब हम गनेशी के आर्थी करते हैं उन्हें समझवराई नहीं आथि कि है एक गंत क्या है दयावत्त क्या है चार भुझा दारी क्या है मूश क्प की सावाजी क्या है तो गलाशree में उससरे तो पूछते हैं कि सर यह हूशक की सवाली क्या तो उन्हें समझाने के लिए मैंने गणेश्टी की आर्ती में उन्हें गठीने लगने वाले हिंती के शब्दों की जगे अंग्रेजी के शब्द रखे एक आर्ती बन गई वो विद्यार की उनके देश चले गए अब वहां से वो और उपर फेस्बूक पर मुझे लिखते हैं कि सर आपने जो मुझे हम लोगों को आर्ती सिख लई वो आर्ती हम यहां पर बड़े प्रेम और सद्भाव के साथ गाते हैं मैं ये कहना चाता हूँ बेटा कि हम यदी अपने धार्विक ग्रतों का अपनी संस्क्रती का अपने संस्कारों का यदी आशिक या पूर अन्न अशाओना नुवाद कर दें तो हमारी संस्क्रती की गौरोध वजा विदेशों में भी विजय गर्व के साथ प्रेर कशी है मैं वही वाली आर्थी आपको सुना रहा हूँ, आप तानिया बचाईएगा, आनंद लीजिएगा, खोब आनंद आएगा, बिल्कुल केवल आनंद वाली बात है, फिर हम ज्यान वाली बात को आफरी में करेंगे, आईए मैं गणेश्री के आर्थी के साथ आदर्ली देहती ज आप चले गए अपने अपने यहां पे क्या विर साथ हिंदी सहीत्य के शव्ड कोश में, डायरेक्टर साथ घंचा भई 12 लाख शव्ड है, इन 12 लाख शव्डों में किसी भी शव्ड के पहले अ-अक्षर लादो, तो वो उस शव्ड का विलों हो जाता है, जैसे सथ्य सथ् एक दूसरे के उपोजित वरे, जैसे न्याय, न्याय के पहले लगाया अ-अक्षर, तो न्याय से अद्याय, एक दूसरे के विलों शव्ड, जैसे शोग, शोग के पहले लगाया अ-अक्षर, तो शोग से अशोग, एक दूसरे के विरोधी शव्ड विलों शव्ड, लेकिन बारव लाग शब्दों में एक मात्र ये सरदार शब्द ऐसा है एक मात्र ऐसा शब्द है जिसके पहले अ लगाओ तो वो बिलोग नहीं होता वो ज्यादा प्रभगी होता है सरदार ये असरदार सरदार शब्द बहुत बढ़िया भोटों पीछ आएंगे आईए मैं आर्जी के शुर्माट करता हूँ आपको वानद लीजिये न कि जय गनेश जय गनेश जय गनेश देवा बहुत अच्छा बढ़िया सब कीतन बाच्छा पर फिल कोई कीतन करेंगे जय गनेश जय गनेश जय गनेश जय गनेश देवा मंबिजा की फारवधी पापा महा देवा जय गनेश दिपारी फोल हेट सिंदूर सोहे मौस की सवारी रिती सिती एर देट यर एदी फेंटा जय गनेश देवा माता जाती पारवधी पिता महा देवा जय गनेश देवा अगले पेर गनेश देवा ब्लाइंड जन को आँख देत वीक जन को काया बाजन को चैड देत पूवर को माया ओल वर्क सिद्ध करे तौप बन तु देवा जय गनेश देवा जय गनेश जय गनेश देवा मम्मी जाती पारवती पादर महा देवा जय गनेश देवा एडी बोटी ब्यूटी ब्यूटी फैट तोंद हेवा लटवन को लाइक करे स्वीट खिटन देवा पोयट गाते प्रेयर करे जियर जियर देवा और फ्ले सिंदेख पी आईटी को नियर देवा जय गनेश देवा मम्मी जाती पारवती पादर जाती पारवती पापा महा देवा जय गनेश देवा और आईए आज के इस कारे करम के बिस्मिल्लाहिं प्रमाहिं रहीम में इसकी वेल विग्निय में इसके श्री गरेशाय दमाँ में इसके शुभा रखों में मैं आमंत्रित कर रहा हूँ दिनेश देहाती को आपकी तालियों की डोर विरू की तरह चले और इसे बसंती बन कर चीछे तो आयसा लाविया कि आखे दिनेश देहा कि आखे दिनेश भाया आखाना